भोला राम का जीव हरी शंकर परसाई प्रस्तुत व्यंग्य लेख में लेखक ने बड़े हाथ से पूर्ण धंग से सरकारी अवेवस्था पर प्रकाश डाला है ऐसा कभी नहीं हुआ था धर्म राज लाखों वर्षों से असंख्य आदमियों को कर्म और सिफारिश के आधार पर स्वर्ग या नरक में निवास्थान अलोट करते आ रहे थे पर ऐसा कभी नहीं हुआ था सामने बैठे चित्रगुप बार बार चश्मा पोंच बार बार थूक से पन्ने पलट रजिस्टर पर रजिस्टर देख रहे थे गलती पकड में ही नहीं आ रही थी आखिर उन्होंने खीच कर रजिस्टर इतने जोर से बंद किया कि मखी चपेट में आ गई उसे निकालते हुए वे बोले महराज रिकॉर्ड सब ठीक है भोला राम के जीव ने पांच दिन पहले देह त्यागी और यम दूद के साथ इस लोक के लिए रवाना भी हुआ पर यहां अभी तक नहीं पहुँचा धर्म राज ने पूछा और वह दूद कहा है महराज वह भी लापता है इसी समय द्वार खुला और एक यमदूत बड़ा बदहवास अर्थात परेशान सा वहां आया उसका मौलिक कुरूप चहरा परिश्रम, परेशानी और भय के कारण और भी विक्रित हो गया था उसे देखते ही चत्रगुप्त चिल्ला उठे अरे तू कहा रहा इतने दिन? भोला राम का जीव कहा है? यमदूत हाथ जोड़ कर बोला दया निधान, मैं कैसे बतलाओं की क्या हो गया? आज तक मैंने धोखा नहीं खाया था, पर भोला राम का जीव मुझे चकमा दे गया पाँच दिन पहले, जब जीव ने भोला राम की देह को त्यागा, तब मैंने उसे पकड़ा और इस लोग की यात्रा आरंब की नगर के बाहर जियों ही मैं उसे लेकर एक तीवर वायू तरंग पर सवार हुआ, त्यों ही वह मेरे चंगुल से छूट कर नजाने कहां गायब हो गया? इन पाँच दिनों में मैंने सारा ब्रहमांड च्छान डाला, पर उसका कहीं पता नहीं चला धर्मराज क्रोध से बोले, मूर्ख, जीवों को लाते लाते बुढ़ा हो गया, फिर भी एक मामूली बुढ़े आदमी के जीव ने तुझे चकमा दे दिया? दूत ने सिर जुका कर कहा, महराज, मेरी सावधानी में बिल्कुल कसर नहीं थी, मेरे इन अभ्यस्त हाथों से अच्छे अच्छे वकील भी नहीं छूट सके, पर इस बार तो कोई इंद्रजाल ही हो गया, इंद्रजाल का अर्थ है जादू या इल्यूजन चित्रगुप्त ने कहा, महराज, आज कल प्रित्वी पर इस प्रकार का व्यापार बहुत चल रहा है, लोग दोस्तों को कुछ चीजें भेजते हैं, और उसे रास्ते में ही रेलवे वाले उड़ा लेते हैं, होजरी के पारसलों के मोजे रेलवे अफसर पहनते हैं, माल गा यहां सरकारी विभागों और कर्मचारियों में व्याप्त, अकर्मन्यता, अव्यवस्था पर कटाक्ष किया गया है, जिन योजनाओं को और सुविधाओं को सरकार आम जनता तक पहुंचाने का प्रयास करती है, वह कुछ कर्मचारियों के लाल्ची स्वभाव के कारण सही रूप में कार्यानवित नहीं हो रही है, एक बात और हो रही है, राजनीतिक दलों के नेता विरोधी नेता को उड़ा कर बंद कर देते हैं, कहीं भोलाराम के जीव को भी किसी विरोधी ने मरने के बाद दुरगती करने के लिए तो नहीं उड़ा दिया, धर्मराज ने व्यंग्य से चित्रगुप्त की ओर देखते हुए कहा तुम्हारी भी रिटायर होने की उम्र आ गई भला भोला राम जैसे नगण्य दीन आदमी से किसी को क्या ले ना देना इसी समय कहीं से घूमते घामते नारद मुनी वहां आ गए धर्मराज को गुमसुम बैठे देखकर बोले क्यों धर्मराज कैसे चिन्तित बैठे हैं क्या नरक में निवास थान की समस्या अभी हल नहीं हुई धर्मराज ने कहा वह समस्या तो कभी की हल हो गई नरक में पिछले सालों में बड़े गुणी कारीगर आ गए हैं कई इमारतों के ठेकेदार हैं जिन्होंने पूरे पैसे लेकर रद्धी इमारतें बनाई बड़े बड़े इंजिनियर भी आगए हैं जिन्होंने ठेकेदारों से मिलकर पंच वर्षिय योजनाओं का पैसा खाया उवर्सियर हैं जिन्होंने उन मजदूरों की हाजरी भर कर पैसा हडपा, जो कभी काम पर गए ही नहीं इन्होंने बहुत जल्दी नरक में कई इमारतें तान दी हैं यहां लेखक ने निर्मान उद्योग में व्याप्त भरष्टाचार की तरफ प्रकाश डाला है कि किस प्रकार निर्मान कार्यकर्मी अपनी जिम्मेदारी को भूल कर पैसे के लालच में लोगों की जान जोखिम में डालने का काम कर रहे हैं वह समस्या तो हल हो गई पर एक बड़ी विकट उल्जहन आ गई है खोला राम नाम के एक आदमी की पाँच दिन पहले मृत्यु हुई उसके जीव को यह दूत यहां ला रहा था कि जीव इसे रास्ते में चकमा देकर भाग गया इसने सारा ब्रहमान्द छान डाला पर वह कहीं नहीं मिला अगर ऐसा होने लगा तो पाप पुर्ण्य का भेद ही मिट जाएगा नारद ने पूछा उस पर इंकम टैक्स तो बकाया नहीं था हो सकता है उन लोगों ने रोक लिया हो चित्रगुप्त ने कहा इंकम होती तो टैक्स होता भुख मरा था नारद बोले मामला बड़ा दिल्चस्प है अच्छा मुझे उसका नाम पता तो बताओ मैं प्रित्वी पर जाता हूं चित्रगुप्त ने रजिस्टर देख कर बताया भोला राम नाम था उसका जबलपुर शहर में धमापुर महले में नाले के किनारे एक डेड़ कमरे के तूटे फूटे मकान में वह परिवार समेत रहता था उसकी एक स्त्री थी दो लड़के और एक लड़की उम्र लगभग साट साल सरकारी नौकर था पांच साल पहले रिटायर हो गया था मकान का किराया उसने एक साल से नहीं दिया इसलिए मकान मालिक उसे निकालना चाहता था इतने में भोला राम ने संसार ही छोड़ दिया आज पांचमा दिन है बहुत संभव है कि अगर मकान मालिक वास्तविक मकान मालिक है अर्थात बिना मानविय मूल्यों के स्वार्थी व्यक्ति है तो उसने भोला राम के मरते ही उसके परिवार को निकाल दिया होगा इसलिए आपको परिवार की तलाश में काफी घूमना पड़ेगा मा बेटी के सम्मिलित करंदन से ही नारद भोला राम का मकान पहचान गए द्वार पर जाकर उन्होंने आवाज लगाई नारायन नारायन लड़की ने देखकर कहा आगे जाओ महाराज नारद ने कहा मुझे भिक्षा नहीं चाहिए मुझे भोला राम के बारे में कुछ पूच ताच करनी है अपनी मा को जरा बाहर भेजो बेटी भोला राम की पतनी बाहर आई नारद ने कहा माता भोला राम को क्या बीमारी थी क्या बता हूं गरीबी की बीमारी थी पांच साल हो गए पेंशन पर बैठे पर पेंशन अभी तक नहीं मिली हर दस पंद्रह दिन में एक दरख्वास्त देते थे पर वहां से या तो जवाब आता ही नहीं था और आता तो यही कि तुम्हारी पेंशन के मामले पर विचार हो रहा है इन पांच सालों में सब गहने बेचकर हम लोग घा गए फिर बरतन भिके अब कुछ नहीं बचा था फाके होने लगे थे फाके होना एक मुहावरा है जिसका अर्थ है खाने पीने का अभाव होना चिंता में घुलते घुलते और भूखे मरते मरते उन्होंने दम तोड़ दिया नारद ने कहा क्या करोगी मा उनकी इतनी ही उम्र थी ऐसा तो मत कहूं महाराज उम्र तो बहुत थी पचास साथ रुपया महीना पेंशन मिलती तो कुछ और काम कहीं करके गुजारा हो जाता पर क्या करें पांच साल नावकरी से बैठे हो गए और अभी तक एक कौड़ी नहीं मिली दुख की कथा सुनने की फुरसत नारद को थी नहीं वे अपने मुद्दे पर आए मा यह तो बताओ कि यहां किसी से उनका विशेश प्रेम था जिसमें उनका जी लगा हो पतनी बोली लगाव तो महराज बाल बच्चों से ही होता है नहीं परिवार के बाहर भी हो सकता है मेरा मतलब है किसी स्त्री स्त्री ने गुर्रा कर नारद की और देखा बोली अब कुछ मत बको महराज तुम साधू हो उचक्के नहीं हो जिन्दगी भर उन्होंने किसी दूसरी स्त्री को आँख उठा कर भी नहीं देखा नारद हसकर बोले हाँ तुम्हारा यह सोचना ठीक ही है यही हर अच्छी ग्रिहस्थी का आधार है अच्छा माता मैं चला स्त्री ने कहा माहराज आप तो साधू है कुछ ऐसा नहीं कर सकते कि उनकी रुकी हुई पेंशन मिल जाए इन बच्चों का पेड कुछ दिन भर जाए नारद को दया आ गई थी वे कहने लगे साधूओं की बात काउन मानता है मेरा यहां कोई मठ तो है नहीं फिर भी मैं सरकारी दफ्तर में जाऊंगा और कोशिश करूंगा वहां से चल कर नारद सरकारी दफ्तर में पहुँचे वहां पहले ही कमरे में बैठे बाबू से उन्होंने भोला राम के केस के बारे में बातें की उस बाबू ने उन्हें ध्यान पूर्वक देखा और बोला अब भोला राम ने दरख्वास्ते तो भेजी थी पर उन पर वजन नहीं रखा था इसलिए कहीं उड़ गई होंगी वजन रखना अर्थात रिश्वत देकर अपना काम करवाना यहां पर सरकारी दफ्तरों में चलने वाली रिश्वत खोरी पर रोश्णी डाली गई है नारद ने कहा भई ये बहुत से पेपर वेट तो रखे हैं इन्हें क्यों नहीं रख दिया बाबू हसा आप साधू हैं आपको दुनियादारी समझ में नहीं आती दर्ख्वास्ते पेपर वेट से नहीं दबती खर आप उस सामने के कमरे में बैठे बाबू से मिलिये नारद उस बाबू के पास गए उसने तीसरे के पास भेजा तीसरे ने चौथे के पास चौथे ने पांचमे के पास जब नारद पच्चीस तीस बाबू और अफसरों के पास घूम आए तब एक चपरासी ने कहा महराज आप क्यों इस जंजट में पड़ गए आप अगर साल भर भी यहां चक्कर लगाते रहे तो भी काम नहीं होगा आप तो सीधे बड़े साहब से मिलिये उन्हें खुश कर दिया तो अभी काम हो जाएगा नारद बड़े साहब के कमरे में पहुँचे बाहर चपरासी उंग रहा था इसलिए उन्हें किसी ने छेडा नहीं बिना विजिटिंग कार्ड के आया देख साहब बड़े नाराज हुए बोले इसे कोई मंदर वंदर समझ लिया है क्या धरधन आते चले आए चिट क्यों नहीं भेजी नारद ने कहा कैसे भेजता चपरासी सो रहा है क्या काम है साहब ने रोब से पूछा नारद ने भोला राम का पेंशन केस बतलाया साहब बोले आप हैं वैरागी दफ्तरों के रीति रिवाज नहीं जानते असल में भोला राम ने गलती की भई यह भी एक मंदिर है यहां भी दान पुर्णे करना पड़ता है आप भोला राम के आत्मिय मालूम होते हैं भोला राम की दर्ख्वास्तें उड़ रही हैं उन पर वजन रखिये नारद ने सोचा फिर यहां वजन की समस्या खड़ी हो गई साहब बोले भई सरकारी पैसे का मामला है पेंशन का केस बीसों दफ्तरों में जाता है देर लग ही जाती है बीसों बार एक ही बात को बीस जगह लिखना पड़ता है तब पक्की होती है जितनी पैंशन मिलती है उतने की स्टेशनरी लग जाती है हाँ जल्दी भी हो सकता है मगर साहब रुके नारद ने कहा मगर क्या साहब ने कुटिल मुस्कान के साथ कहा मगर वजन चाहिए आप समझे नहीं जैसे आपकी यह सुन्दर वीना है इसका भी वजन भोला राम की दर्ख्वास्त पर रखा जा सकता है मेरी लड़की गाना बजाना सीखती है यह मैं उसे दे दूँगा साधू संतों की वीना से तो और अच्छे स्वर निकलते है नारद अपनी वीना छिनते देख जरा घबराए पर फिर संभल कर उन्होंने वीना को टेबिल पर रख कर कहा यह लीजिए अब जरा जल्दी उसकी पेंशन का ओडर निकाल दीजिए साहब ने प्रसंद्नता से उन्हें कुरसी दी वीना को एक कोने में रखा और घंटी बजाई चपरासी हाजर हुआ साहब ने हुक्म दिया बड़े बाबू से भोला राम के केस की फाइल लाओ थोड़ी देर बाद चपरासी भोला राम की सौ डेड़ सौ दर्ख्वास्तों से भरी फाइल लेकर आया उसमें पेंशन के कागजात भी थे साहब ने फाइल का नाम देखा और निश्चित करने के लिए पूछा क्या नाम बताया साधू जी आपने नारद समझे कि साहब कुछ उचा सुनता है इसलिए जोर से बोले भोला राम साहसा फाइल में से आवाज आई कौन पुकार रहा है मुझे पोस्टमेन है क्या पेंशन का ओडर आ गया नारद चौके पर दूसरे हिक्षन बात समझ गए बोले भोला राम तुम क्या भोले राम की जीव हो हाँ आवाज आई नारद ने कहा मैं नारद हूँ मैं तुम्हें लेने आया हूँ चलो स्वर्ग में तुम्हारा इंतजार हो रहा है आवाज आई मुझे नहीं जाना मैं तो पेंशन की दर्ख्वास्तों में अठका हूँ यहीं मेरा मन लगा है मैं अपनी दर्ख्वास्तें छोड़ कर नहीं जा सकता आजीवन सेवा करने के पश्चात भी व्यक्ति को अपने हक यानि पेंशन के लिए संघर्ष करना पड़ता है और यह संघर्ष उसके जीवन में इतना अहम महत्व रखने लगता है कि मरने के बाद भी उसकी आत्मा स्वतंत्र नहीं हो पाती झाल